हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो हम I D F C first bank की आज हम बात करेंगे। इसके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आए हैं, अच्छे रिजल्ट आए हैं। अब आगे क्या चाल हो सकती है शेयर की, तो उसी के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो बिल्कुल बने रहिए सबसे पहले तो वीडियो के अंदर। और मैं कुछ बताना चाहूँगा कि ये वीडियो मैंने कल बनाया था, इसके बारे में मैंने प्रीवियस वीडियो में भी बताया था, तो जिन्होंने वो ये देख लिया है वो ये वीडियो इसको स्किप कर सकते हैं। तीनों शेयर के बारे में आप देख लीजिए, सलजाल इलेक्ट्रॉनिक्स, इंडियन मेटल्स और डेटा मैट्रिक्स। इसका प्राइस देखिए, आज इसके अंदर देखें तो साढ़े पाँच परसेंट की सात परसेंट की तेज़ी थी सुबह सुबह, तीन सौ आठ का हाई बनाया था। उसके बाद देखें तो ये इंडियन मेटल्स, इनके अंदर देखें तो इनने तीन सौ तेईस का हाई बनाया था, आठ परसेंट की तेज़ी थी सवेरे सवेरे। एक ही दिन में जो है सारे टारगेट जो है अचीव हो गए थे। ये मैंने शॉर्ट टर्म बाई एक रिकमेंडेशन मतलब कि बाई कॉल दी थी और बोला था कि इसके अंदर एक खरीदारी का अच्छा मौका बन सकता है। यहाँ पर डेटा मैट्रिक्स अगर आप देखें तो उसके अंदर भी तीन सौ इक्कीस का इसने हाई बनाया था, इसके अंदर भी सात परसेंट की तेज़ी थी। तो मैं सिर्फ यही बताना चाहूँगा कि आप सबको कि जिन्होंने भी अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस, सब्सक्राइब ज़रूर कर ले अभी के अभी शेयर मार्केट की यूज़फुल और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन के लिए। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक ज़रूर करें, अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करें, इससे मुझे खुशी मिलेगी, एनकरेजमेंट मिलेगी, अच्छे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है इस वीडियो को देखें। तो अब बात करें कि I D F C bank की कि इस क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आए गए, काफ़ी अच्छे रिजल्ट आए और आज इसने बासठ रुपये के आसपास का हाई बनाया और जो क्लोजिंग हुई वो नीचे के लेवल के ऊपर, ऊपर ये टिक नहीं पाया एक्चुअली, उनसठ रुपये के आसपास इसने क्लोजिंग दी। रिजल्ट की मैं अगर बात करूँ तो इसका जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग बताया जा रहा है और इसका जो टारगेट है वो मैंने पंद्रह दिन पहले इस वीडियो बनाया था, तब मैंने सेवेंटी रुपीज़ इनका शॉर्ट टू मीडियम टर्म का टारगेट दिया था और यहाँ पर एक्सपर्ट भी अभी वही बता रहे हैं सेवेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास का टारगेट आफ्टर the result. और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कंपनी ने जो है रिपोर्टेड एक सौ पंद्रह परसेंट का जंप दिखाया है प्रॉफिट के अंदर, प्रॉफिट आफ्टर आफ्टर टैक्स। और यहाँ पर कुछ और एक्सपर्ट जो है वो सत्तर रुपये का भी टारगेट बता रहे हैं, जैसा कि मैंने पंद्रह दिन पहले बताया था। आप वो वीडियो खुद देख सकते हैं, अभी भी मौजूद है वो वीडियो। और यहाँ पर देखिए तो एक fifty two week fifty two rupees का जो है अच्छा खासा सपोर्ट है यहाँ पर बताया जा रहा है। और यहाँ पर देखिए तो क्वार्टर थ्री की हम वैसे ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि हो सकता है कि आप सबको कई लोगों को जो है इसके बारे में पता हो। हम सीधा इसके चार्ट के ऊपर ही चले गए। छोटी सी यहाँ पर मैं इन्फॉर्मेशन दे दूँ कि इसका जो नेट इंटरेस्ट इनकम है वो इसके अंदर जो है बत्तीस परसेंट की एक उछाल आया है, वो भी काफ़ी बढ़िया बात है क्योंकि बैंक के अंदर अगर मैं आपको बताऊँ या फिर फाइनेंशियल जो है एन बी एफ सी है, इनके अंदर जो नेट इंटरेस्ट इनकम जो होती है वो ही सबसे मेन काम मेन चीज़ होती है। इसके अंदर अगर बढ़ोतरी होती है तो वो काफ़ी बढ़िया बात होती है। और इसने जो है अपने एसेट क्वालिटी एन पी एस को भी अच्छा खासा जो है मेंटेन किया है, यहाँ पर बताया जा रहा है। और अब इसके चार्ट के ऊपर चर्चा कर लेते हैं। तो जैसे कि आपने बताया, हमने देखा कि ये इसका सबसे पहले तो डेली चार्ट है, साठ रुपये के आसपास इसकी क्लोजिंग हुई है। और यहाँ पर देखें तो इसका इक्कीस दिनों का मूविंग एवरेज भी उनसठ रुपये के आसपास ही है, मतलब कि ये अपने सपोर्ट के करीब ही है। ऊपर आज खुला था ये, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहीं पर इसने वहीं पर एक हाई बनाया तो एक प्रॉफिट बुकिंग थोड़ी सी आई है। और शॉर्ट टर्म की मैं अगर बात करूँ तो इसके अंदर थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग हो सकता है कि और भी आए, लेकिन ये कंपनी जो बैंक है थोड़ा सा इसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग के बाद सत्तावन के आसपास अगर देखें तो अच्छा खासा सपोर्ट ले, मैं यहाँ पर बता दूँ कि सत्तावन के आसपास सपोर्ट लेकर ये फिर से इसके अंदर एक तेज़ी आ सकती है, या फिर हो सकता है कि यहीं से भी एक तेज़ी यहाँ पर कल से फिर से देखने को मिले।
ऊपर की और यहाँ पर ये वीकली चार्ट अगर मैं लगाना चाहूँ तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं दो हज़ार इक्कीस में इसने यहाँ पर देखें तो सत्तर रुपये का एक हाई बनाया था। आने वाले समय में ये यहाँ वहाँ तक जा सकता है, लेकिन पहले छोटी सी प्रॉफिट बुकिंग इसके अंदर आएगी, उसके बाद ही ये ऊपर जाएगा ऐसा लग रहा है। ये इसका मंथली चार्ट है और जैसे ही ये सत्तर को पार करेगा तो इसका लाइफ टाइम हाई जो कि एटी थ्री रुपीज़ है ये वहाँ तक भी जा सकता है। अगर मैं लॉन्ग टर्म की यहाँ पर बात कर रहा हूँ, शॉर्ट टर्म की नहीं, और ये एटी थ्री को भी पार कर ऊपर निकल सकता है। तो अब यहाँ पर अगर देखें तो मैं अगर आपको शॉर्ट में बताऊँ तो सिक्सटी रुपीज़ के आसपास अभी इसका प्राइस चल रहा है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि फिफ्टी सेवन रुपीज़ के आसपास अच्छा खासा सपोर्ट, बहुत ही शॉर्ट टर्म की मैं बात कर रहा हूँ, तो फिफ्टी सेवन तक ये अगर आए तो वहाँ से फिर से इसके अंदर एक तेज़ी आने वाले समय में बन सकती है, जैसे और वो सिक्सटी फाइव से सेवेंटी रुपीज़ तक जा सकता है आने वाले समय में, और अगर मार्केट ने साथ दिया तो। बाकी अगर फिफ्टी सेवन को भी ये तोड़ता है तो फिर जैसे कि एक्सपर्ट ने बताया फिफ्टी टू रुपीज़ के आसपास एक अच्छा खासा इसके अंदर सपोर्ट है। तो ये शॉर्ट टर्म का सपोर्ट है फिफ्टी सेवन रुपीज़, ये लॉन्ग टर्म का सपोर्ट है फिफ्टी टू रुपीज़। और ये शॉर्ट टर्म की मैं अगर बात करूँ इसका प्राइस की तो ये सेवेंटी रुपीज़ तक जा सकता है। शॉर्ट टर्म का मतलब होता है आ, मतलब कि पंद्रह से तीस दिन के अंदर अंदर, उससे पहले भी आ सकता है अगर मार्केट ने अच्छा खासा साथ दिया तो। और लॉन्ग टर्म की मैं अगर बात करूँ तो ये एटी थ्री रुपीज़ से ऊपर अगर निकले तो ये हंड्रेड रुपीज़ तक भी जाने की कोशिश कर सकता है, लेकिन वहाँ तक जाने में वक्त लग सकता है। तो सारे के सारे लेवल्स जो है आप नोट करके रखें और अगर आपके कुछ सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट कर पूछ सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ये वीडियो को अगर अच्छा लगा है जानकारी तो लाइक करें, शेयर करें अपने सारे दोस्तों के साथ, ये मेरी रिक्वेस्ट है। और सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ कि आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेजोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.